हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome to my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में हम एक remote tester circuit बनाएंगे। तो इसमें हम यूज करेंगे एक IR receiver और एक LED और एक 3.7 वोल्ट Battery. तो सबसे पहले हम IR receiver को जो इसका जो उभरा हुआ हिस्सा है उसे हम ऊपर कर लेंगे और इसकी जो साइड वाली जो लेगें हैं उन पर हम एक नॉर्मल मिनी बल्ब को लगा लेंगे। तो इसकी जो प्लस वाली जो लेग है उसे हम IR receiver की साइड वाली लेग पर सोल्डर कर देंगे और जो माइनस वाली लेग है उसे हम IR receiver की साइड वाली लेग पर जोड़ देंगे। और जो IR receiver की जो बीच वाली लेग बची है उस पर हम जो एक छोटी सी मिनी Battery 3.7 वोल्ट की Battery है इसे हम जो माइनस वाला जो वायर है Battery का उसे IR receiver के साथ जोड़ देंगे और जो प्लस वाला जो वायर है वो जो बल्ब और IR receiver का जो लेग है उस पर हम लगा देंगे। तो सर्किट हमारा कुछ कंप्लीट हो गया, कुछ इस तरीके से है। इसका जो सर्किट डायग्राम है वो कुछ ऐसे है। तो अब इसकी हम टेस्टिंग करके देखते हैं। ये है नॉर्मल सा DTH का रिमोट, आप कोई सा भी रिमोट ले सकते हैं, काम करेगा। ऑल रिमोट सपोर्ट है, कोई भी रिमोट हो। और आप देख सकते हैं जो हमारा जो बल्ब है वो इंडिकेट ब्लिंक कर रहा है कुछ इस तरीके से। जैसे हम इसे प्रेस करके रखेंगे तो हमारा जो बल्ब है वो ब्लिंकिंग करेगा। और आप इस डिवाइस से कोई भी रिमोट हो आसानी से टेस्ट कर सकते हैं। तो सेकंड जो हमारी डिवाइस है वो कुछ अलग है, तो उसे भी हम बनाते हैं। इसमें हम यूज करेंगे एक IR receiver और एक BT 138, वो सॉरी BT 134 और एक फिल्टर 470 UF 25 volt और एक LED bulb और 3.7 वोल्ट की Battery. तो करते हैं प्रोजेक्ट को शुरू। तो सबसे पहले जो BT 134 जो उसका चमकीला हिस्सा है उसे हम ऊपर की तरफ रखेंगे और जो IR receiver का जो उभरा हुआ जो हिस्सा है, निकला हुआ हिस्सा है, उठा हुआ, उसे हम ऊपर रखेंगे। और IC की जो दोनों साइड वाली जो लेगें हैं उन पे हम सोल्डरिंग कर देंगे। IC और IR receiver की साइड वाली लेगें, जो बीच वाली IR receiver की लेग और ट्रांजिस्टर की लेग है उन दोनों को हम छोड़ देंगे ऊपर नीचे कुछ इस तरीके से करके।
कुछ इस तरीके से सोल्डरिंग करनी है। तो अब इसे हम इसमें हम फ़िल्टर को लगाएंगे। तो फ़िल्टर की जो माइनस वाली लेग है उसे हम IR receiver के साइड में, और जो प्लस वाली जो फ़िल्टर की लेग है उसे हम IR receiver और ट्रांजिस्टर की एक लेग में सोल्डर कर देंगे। तो अब हमारे पास दो लेगें बची हैं। तो जो फ़िल्टर और IR receiver और ट्रांजिस्टर की जो लेग है उस पर हम प्लस वाला, और जो माइनस वाला जो वायर है वो IR receiver के माइनस, Battery का माइनस, और जो हमारा आउटपुट में जो लोड चलेगा वो दोनों का माइनस IR receiver से ही जाएगा, और जो आउटपुट में जो प्लस जाएगा वो हमारी ट्रांजिस्टर की प्लस वाली जो बीच वाली लेग है उससे, कुछ इस तरीके से। इसका भी जो मैं सर्किट डायग्राम है वो भी दिखा देता हूँ, वो कुछ इस तरीके से है गाइस। कनेक्शन इसकी बिल्कुल सिंपल है, कुछ ज़्यादा टफ नहीं। तो अब इसे हम सर्किट को जो हमने बनाया उसे हम ऑन ऑफ करने के लिए इसमें एक switch को और जोड़ देंगे। तो जो सर्किट है उसका प्लस वाला जो वायर है उसे हम Battery के प्लस से जोड़ देंगे, और जो सर्किट का माइनस है वो Battery के माइनस से जोड़ देंगे। तो सर्किट को हमने ऑन कर दिया है, और जैसे ही हम इस रिमोट में कोई भी बटन प्रेस करेंगे हमारा जो बल्ब है वो आप देख सकते हैं, एक बार बटन प्रेस करने पर हमारा जो बल्ब है वो इंडिकेट रह गया है। पर जो हमने पिछला जो सर्किट बनाई थी उसमें ऐसा कुछ नहीं हो रहा था। अब इसको हम सर्किट को ऑफ करके दोबारा ऑन करेंगे और फिर दबाएंगे तो ये फिर ऑन हो जाएगा। इसमें बस एक यही दिक्कत है कि आप इसे रिमोट से ऑफ नहीं कर सकते हैं, आपको सर्किट को डिसकनेक्ट करके फिर दोबारा कनेक्ट करनी होगी Battery, फिर ये काम करता है। तो हम इसमें एक Motor को भी चला के देखते हैं। तो सर्किट को ऑन करते ही सबसे पहले, और देख सकते हैं हमारी जो Motor है वो घूमने लगी है। गियर Motor है इस वजह से ये धीरे चल रही है, पर इसमें फुली करंट आ रहा है। गियर Motor होने की वजह से ये स्लो काम कर रही है। आप इस सर्किट से कोई भी RC car हो या remote control कोई भी डिवाइस बनाना चाहते हैं वो इसे आप बना सकते हैं आसानी से। इसे बटन को प्रेस करेंगे आप, ऐसे ही हमारी जो सर्किट है वो ऑन हो जाएगी। पर जो सर्किट को बंद करने के लिए आपको Battery से डिस्कनेक्ट करना होगा। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो मैं अपने चैनल पे लाता रहता हूँ। और वीडियो को भी लाइक कर दीजिए, जिससे हमारा जो कॉन्फिडेंस है वो बढ़ता है। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।